Hi guys, this is Bharti and welcome to Dream Maths, and today we'll do parametric differentiation. I'm back with the new class of the differentiation series. इसके अंदर हम कर रहे हैं आज 11th पार्ट, 1 टू 10 पार्ट्स हम कर चुके हैं। अगर अभी तक आपने ये पार्ट्स अच्छे से नहीं करे तो पहले इनको अच्छे से देख लीजिए। अगर आप ये सीरियल ऑर्डर में पार्ट्स कवर कर रहे हैं सारे इसके, तो आपको differentiation टफ नहीं लग सकता। इसके टोटल 13 पार्ट्स बनेंगे, 2 पार्ट्स और रहते हैं, ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, सो फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज करना है parametric differentiation, ध्यान से समझिएगा। अब तक क्या कह रहा था वो कि एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव लेके दिखाओ। हम कहते थे let y is equals to x square और dy by d x निकाल लेते थे, टू एक्स आ जाता था, है ना। मतलब y और x डायरेक्टली कनेक्टेड थे। फिर अगर x स्क्वायर नहीं तो ऐसे इक्वेशन भी मिल जाती थी हमें कि x y plus x square क्या इज इक्वल टू जीरो, इसका डेरिवेटिव लेके दिखाओ, इम्प्लिसिट फंक्शन सीखा था। इसमें भी x और y क्या है, डायरेक्टली कनेक्टेड है। पर आज हम क्या करने वाले हैं, x आपको दे रखा होगा टी स्क्वायर और y is equal to suppose कर लो टू ए टी दे रखा है। मीन्स x और y डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं है, इसमें भी t है, इसमें भी t है, इसको बोलते हैं पैरामीटर। इन दोनों में एक पैरामीटर सेम है, इसलिए ये क्या है, parametric functions हैं। आज एक्स वाई डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं है but by the T connected है, इस टी के कॉमन होने के कारण ये एक दूसरे से कनेक्टेड है, इनको बोलते हैं parametric functions. और ये जो टी है यहाँ पे ये होता है पैरामीटर। ठीक है, इन functions की differentiation को बोला जाता है parametric differentiation. मतलब आज हमें क्वेश्चन कैसे मिलेंगे, x की वैल्यू ये दे रखी होगी, y की वैल्यू भी t में दे रखी होगी और पूछ रहा होगा dy by d x. Trust me, इससे इजी क्वेश्चन नहीं मिलेगा differentiation के अंदर। और इसके questions का सोल्यूशन निकालना, मतलब अगर आपको differentiation प्रीवियस पार्ट्स 2-3 पार्ट्स भी देखे हो ना स्टार्टिंग के, तो भी आप कर लोगे। ठीक है, ध्यान से देखना। अब x क्या दे रखा है t की टर्म्स में ए टी स्क्वायर, y भी क्या दे रखा है t की टर्म्स में टू ए टी, और क्या पूछ रहा है dy by d x. ध्यान से सुनना, x is equals to a t square है, y is equals to two a t है, मतलब x का डेरिवेटिव t में ही निकल सकता है क्योंकि x में t है, y का डेरिवेटिव t में ही निकल सकता है क्योंकि y में क्या है, t है। समझ आ गई ये चीज? तो मुझे dy by D x निकालना है, तो dy by D x कैसे निकलेगा, ध्यान से समझना। मैं निकालूंगी dy by dt और निकालूंगी dx by dt, दोनों के आंसर को डिवाइड कर दूंगी, मुझे मिल जाएगा मेरा dy by dx। ठीक है, ध्यान से समझना, dy by dt निकालूंगी, dx by dt, दोनों के आंसर को डिवाइड करने से dy by dx मिल जाएगा। भाई कैसे मान लें इससे dy by dx मिल जाएगा, ध्यान से सुनो। ये बना आपके पास dy by dt, ठीक है, इंटू ये तो dx ऐसे रहेगा, है ना, और ये वाला dt कहाँ जाएगा, ऊपर।
है ना। dt से dt कैंसिल, देखो ये dy by dx ही तो बन रहा है, जो सबसे नीचे होता है ना वो ऊपर चला जाता है। देखो ऐसे लिखते हैं dy by dt, dx यहाँ नीचे ही रहेगा और नीचे वाला कहाँ चला गया, ऊपर। इसको लिखने का तरीका है, तो फिर भी कट करके dy by dx आ रहा है, ये ऐसे कैंसिल नहीं होता, ये चेक करने का तरीका है। लेकिन आप ये माइंड में रखो, अगर आपको dy by dx निकालना है, dy by dt निकालो, dx by dt निकालो, dy by dt को dx by dt के आंसर से डिवाइड कर दो, आपको dy by dx मिल जाएगा। क्लियर है ये चीज? हम यही करने वाले हैं। ये मैंने आपको इसलिए करके दिखाया कि आपको लगे कि ऐसे कैसे हो गया, डिवाइड करने से dy by dx कैसे मिलेगा। बिल्कुल dt से dt यहाँ पे चेक करने के लिए बोल रहे हो कैंसिल हो जाता है, तो dy by dx ही बचेगा। ये सिर्फ चेक करने के लिए, ऐसे dt से dt कैंसिल नहीं होता डेरिवेटिव्स में। ठीक है, चलें आगे। तो यही हम करने वाले हैं। देखो dx by dt क्या है मेरे पास, ध्यान से देखना, x क्या है a t square, dx by dt क्या आएगा, a as it is, t का 2 आगे और एक पावर कम, टू ए टी आ जाएगा, है ना, t के रिस्पेक्टिव हो रहा था, 2 आगे ये रहा, एक पावर कम, 2 में से 1 गया, बचा क्या 1, two A T d x by d t आ गया। Y क्या था टू ए टी, तो dy by d t क्या आएगा, ध्यान से देखना, two a as it is और t का डेरिवेटिव 1, जैसे dx by d x one होता है वैसे dt by dt भी क्या होगा 1, क्योंकि t के रिस्पेक्टिव में डेरिवेटिव हो रहा है। क्लियर है चीज? अब dy by dx कैसे निकलता है, dy by dx is equals to dy by dt upon dx by dt। dy by dt क्या है, देखो टू ए लिख देते हैं, dx by dt क्या है हमारे पास टू ए टी, नीचे लिख देते हैं बस। यहाँ पे टू ए से टू ए कैंसिल, आंसर क्या आया one by t. The main thing is, अगर आपको dy by d x चाहिए, dy by d t निकालो अलग से, dx by dt निकालो और दोनों के आंसर्स को डिवाइड कर दो, आपको dy by dx मिल जाएगा। ठीक है, parametric क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें t है, x और y डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, t के थ्रू रिलेटेड है, t एक parametric है, इसलिए इसको parametric functions कहते हैं और इनके डेरिवेटिव को parametric differentiation कहते हैं, जब इनके हम डेरिवेटिव्स निकालते हैं। क्लियर है ये चीज? चलें आगे, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है, x ये रहा, y ये रहा, क्या निकालना है, dy by dx। ध्यान से देखो, dy by dx के लिए क्या करते हैं, dy by dt upon dx by dt। ठीक है, ध्यान से देखना आप, dy by dt कैसे निकलेगा, x क्या है मेरे पास, e raise to power t, तो dx by dt मतलब t के रिस्पेक्टिव में करना है। एक्सपोनेंशियल में क्या होता है, जो एक्सपोनेंशियल है उसको सेम नोट करते हैं, कर देते हैं जी e raise to power t as it is. फिर जो पावर में होता है उसका डेरिवेटिव उसके साथ मल्टीप्लाई होता है, t के रिस्पेक्टिव में डेरिवेटिव हो रहा है तो नीचे t ही आएगा, ठीक है। D t by d t one, तो इसका आंसर क्या आएगा, e raise to power t ही। तो d x by d t मेरे पास क्या आया, e raise to power t। अगर आपने प्रीवियस पार्ट्स अच्छे से सिर्फ questions वही भी कर लिए ना, वो भी questions कर लिए जो मैंने वीडियोस में करवाए, उतने भी कर लिए ना, तब भी आपको ये क्लास समझ आ जाएगी, एक्स्ट्रा नहीं भी पढ़ा हो तो भी, ठीक है। तो d x by d t क्या आ गया मेरे पास, e raise to power t। Now y क्या था मेरे पास, y देख लेते हैं। Y था log t cube, log t cube। मुझे पता है कि log के साथ अगर कोई वैल्यू है और उसकी कोई पावर है तो वो आगे आ जाता है थ्री log t। ये मैंने आपको log की प्रॉपर्टीज में करवाया था, ठीक है। अब ध्यान से देखो, थ्री log t, अब मैं निकालूंगी d y by d t, constant as it is रहता है। आप सोच रहे होंगे मैम तो कहते हैं कि कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो होता है। कांस्टेंट का डेरिवेटिव तब जीरो होता है जब उसके साथ कोई वेरिएबल मल्टीप्लाई ना हो रहा हो, मतलब थ्री का डेरिवेटिव तो जीरो है, लेकिन अगर थ्री के साथ कोई t मल्टीप्लाई हो रहा है फिर इसका डेरिवेटिव जीरो नहीं है, फिर थ्री एज इट इज रहेगा, डेरिवेटिव सिर्फ t का होगा जो होगा वन, थ्री आ जाएगा। क्लियर है ये चीज? आप देखो थ्री के साथ क्या मल्टीप्लाई हो रहा है, log t, three as it is रहेगा, डेरिवेटिव किसका होगा, सिर्फ और सिर्फ log t का। log t क्या आएगा, log के साथ जो होता है वो कहाँ जाता है, ग्राउंड फ्लोर पे, थ्री इंटू वन बाई टी, ठीक है। फिर जो ग्राउंड फ्लोर पे जाता है उसका डेरिवेटिव साथ में मल्टीप्लाई होता है, लो जी d t by d t आ गया। नेक्स्ट देखो ये क्या बनेगा, ये बनेगा थ्री बाई टी, क्योंकि d t by d t तो क्या होता है, वन होता है, मीन्स इसका आंसर क्या बना, थ्री बाई टी। तो मेरे पास d v by d t भी आ गया, d x by d t भी आ गया। Now d y by d x क्या होता है, जो d y by d t का आंसर आया है उसको डिवाइड कर दो d x by d t के आंसर से। D y by d t क्या आया था, आया था हमारे पास थ्री बाई टी, ठीक है। D x by d t क्या आया था, e raise to power t. अब ध्यान से सुनना, जिनको प्रॉब्लम होती है डिनोमिनेटर न्यूमरेटर देखने में, ध्यान सुनो। हमेशा जब आपके पास ऐसे हो रहा हो, for example a by b divide by c by d, ठीक है, ये ए बाय बी होता है multiply by d by c हो जाता है, नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे हो जाता है, ठीक है। अगर ये डिवाइड मल्टीप्लाई में चेंज होता है, ये भी तो यही है, देखो three by t divide by e raise to power t, ये डिवाइड के लिए होता है ना ऐसे बाय करना। अब ध्यान से देखो, कुछ नहीं इसके नीचे वन लिख दूं, है ना। अब ध्यान से देखो थ्री बाई टी, अगर इस डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करना है, नीचे वाला ऊपर और ऊपर वाला नीचे, मीन्स ये three upon t e raise to power t है। ये बिल्कुल लोअर क्लासेस में सिखाया जाता है, बच्चे भूल जाते हैं। ध्यान से देखो, अगर दो टर्म डिवाइड हो रही है और उसको मल्टीप्लाई में चेंज करना है, सेकेंड वाली टर्म को न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर बना दो और डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर, तो ये डी बाय सी बन गया। ठीक है, आगे देखो इसमें भी तो इसका मतलब डिवाइड ही होता है, जो ये बाय होता है, ये आपको हो गया मैम थ्री बाई टी वाला बाय भी तो है, नहीं, ये ऊपर वाली टर्म देखो d y by d t से आई है, ये नीचे वाली टर्म सेपरेट आई है, ये साथ में थी d y by d t में, है ना। तो three by t divide by e raise to power t, क्योंकि कुछ नहीं था ई रेस टू पावर टी के नीचे मैंने वन लिख दिया, डिवाइड मल्टीप्लाई में चेंज होगा तो e raise to power t नीचे वन, ऊपर मीन्स आंसर क्या बना three upon t e raise to power t, ये इसका फाइनल आंसर है। तो यहाँ पे जो d y by d x है वो क्या बन गया, three upon t e raise to power t, ये इसका आंसर है। क्लियर है चीज? बहुत इजी क्वेश्चन, लेकिन आराम आराम से स्टेप बाय स्टेप करोगे तो आंसर्स आएंगे, मिस्टेक नहीं करनी। हाँ जी, next question is find d y by d x when y is this x is this. बहुत इजी है, d y by d x के लिए दो चीजें चाहिए हमें, that is d y by d t निकालेंगे, d x by d t निकालेंगे और दोनों के आंसर्स को डिवाइड कर देंगे, मुझे क्या मिल जाएगा d y by d x. ठीक है, अब देखो ध्यान से, d y by d t निकालना है, वाई क्या है two b t upon one plus t का स्क्वायर, ऊपर भी टी नीचे भी टी, मतलब you by we rule लगेगा। दैट इज क्या होगा, नीचे वाले फंक्शन का स्क्वायर, ठीक है, फंक्शन एज इट इज, क्योंकि इसने स्क्वायर करवाया रेस्ट करेगा, d by d t of two b t, ठीक है, बीच में minus two b t rest करेगा, d by d t of one plus t square, क्योंकि derivative with respect to t हो रहे हैं। आगे देखो one plus t square as it is, two b t का डेरिवेटिव देखो टू बी और टी का वन, दैट इज टू बी आएगा इसका डेरिवेटिव। ठीक है, मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर थ्री का डेरिवेटिव करना है वो जीरो होगा, derivative of three is zero, but अगर डेरिवेटिव आपको थ्री टी का करना है, थ्री बाहर आ जाता है, सिर्फ डेरिवेटिव डी टी का होगा क्योंकि थ्री कांस्टेंट है, है ना। सिमिलरली यहाँ पे टू बी कांस्टेंट है, वो बाहर आ गया, d t by d t होना था वो वन होता है, इसलिए टू बी बचा, माइनस टू बी टी और d by d t of one plus t square, one का डेरिवेटिव जीरो, टी स्क्वायर का डेरिवेटिव टू टी, ये आपको क्लियर है, पावर आगे एक पावर कम, नीचे क्या आ जाएगा वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर। ठीक है, तो मेरे पास क्या बना one plus t square into two b minus two b t into two t upon one plus t square का होल स्क्वायर। ठीक है, आप क्या करो, इसको सॉल्व करना है। जैसे ये अभी क्या निकाल रहे हैं हम, डी कौन सा निकाल रहे हैं, d y by d t. ठीक है, अब ध्यान से देखो, ये टू बी अंदर जाएगा, means two b plus two b t square minus, यहाँ पे देखो ये क्या बनेगा, Four b t square upon one plus t square का होल स्क्वायर। ठीक है, ध्यान से देखो, two b t square minus four b t square plus minus minus that will be two b minus two b t square upon one plus t square का whole square. Two b t square में से four b t square minus हो रहा है, यहाँ माइनस है, बड़े वाले का साइन आएगा, तो two b minus two b t square upon this बन गया। ठीक है, तो हमारे पास क्या बन गया, two b minus two b t square upon one plus t square का होल स्क्वायर। टू बी है सिर्फ, हाँ जी सिर्फ टू बी है। यहाँ पे देखो टू बी कॉमन निकाल सकती हूँ, तो two b common one minus t square upon one plus t square का whole square. This is your d y by d t. पिछले प्रीवियस पार्ट्स जो हमने किए हैं वो अच्छे से क्लियर होंगे, तभी ये पार्ट आपको अच्छे से समझ आएगा। ठीक है, चलें आगे, बहुत इजी है, simple d y by d t निकाला है। Now will find d x by d t और फिर दोनों को डिवाइड कर देंगे, d y by d x मिल जाएगा। Now d x by d t, ध्यान से देखना, इसमें भी ऊपर भी टी नीचे भी टी, मतलब पहले क्या लगेगा, यू बाय वी रूल, नीचे वाले फंक्शन का स्क्वायर। अब देखो यहाँ पे ए कॉमन पहले से निकाला हुआ है, ये कांस्टेंट है, मैं ए को पहले ही बाहर लिख रही हूँ, सिर्फ अंदर वाले function means one minus t square upon one plus t square का क्या करूंगी, डेरिवेटिव। ठीक है, ध्यान से देखो, इसने स्क्वायर करवा लिया, ये यहाँ पे रेस्ट करेगा, डेरिवेटिव किसका होगा, वन माइनस टी स्क्वायर का, माइनस, फिर ये रेस्ट करेगा, डेरिवेटिव किसका होगा, वन प्लस टी स्क्वायर का। हम कांस्टेंट को बाहर रख सकते हैं अगर वो मल्टीप्लाई हो रहा है डेरिवेटिव के टाइम, बाद में आंसर को दे देंगे उसको, ए मैंने बाहर रख लिया। ठीक है, फिर क्या आएगा, a one plus t square. अब d, d by d t of one minus t square देखो, वन का जीरो माइनस टी स्क्वायर का माइनस टू टी, फिर minus one minus t square, derivative of one plus t square, one का जीरो, टी स्क्वायर का क्या आएगा, two t upon one plus t square का होल स्क्वायर। क्लियर है चीज? बस अब इसको सिंप्लीफाई करना है और हमारा क्वेश्चन हो जाएगा। दैट इज ए इंटू क्या बना हमारे पास, one plus t square into minus two t आया, minus one minus t square into plus two t आया, नीचे आया वन प्लस टी स्क्वायर का whole square. This is all about हमारा d x by d t. बस थोड़ा सा सिंप्लीफाई, मल्टीप्लाई करके इजीली निकाल लेंगे। देखो ए इंटू, ये देखो अंदर जाएगा, क्या बनेगा, minus two t minus two t cube minus बाहर एज इट इज, देखो टू टी से मल्टीप्लाई होगा, two t minus two t cube और नीचे वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर। ठीक है, ध्यान से समझो, ये माइनस अंदर जाएगा, सबके साइन क्या होंगे, चेंज होंगे। ये माइनस देखो, ये प्लस था माइनस बन जाएगा और ये माइनस वाला क्या बन जाएगा, सो यहाँ पे a minus two t minus two t cube minus two t plus two t cube upon one plus t square का होल स्क्वायर। आप देखो ध्यान से, टू टी क्यूब से two t cube cancel, that is a minus two t minus two t upon one plus t square का होल स्क्वायर मीन्स ये बन गया माइनस ए बाहर four t upon one plus t square का whole square means minus four a t upon one plus t square का whole square. This is d x by d t. D x by d t भी आ गया, d y by d t भी आ गया। अब क्या निकालेंगे, d y by d x. चलो फटाफट से देखते हैं जी, d y by d t क्या आया था, देखो फटाफट से हमने अभी निकाला था, that is two b into one minus t square into one plus t square का होल स्क्वायर, है ना, यही आया था। फिर d x by d t क्या आया हमारे पास, आया minus four a t upon one plus t square का होल स्क्वायर, यही आया था ना अभी, हाँ जी बिल्कुल। अब क्या चाहिए हमें, d y by d x कैसे निकालेंगे, d y by d t upon d x by d t, that is two b one minus t square upon one plus t square का whole square upon minus four a t upon one plus t square का होल स्क्वायर। क्लियर है ये चीज़? अब ध्यान से देखो, वैसे तो हम डायरेक्टली ऐसे भी कट कर सकते हैं, अगर ऊपर वाली टर्म और नीचे वाली टर्म के डिनोमिनेटर सेम हो तो ये कैंसिल हो जाते हैं। हाँ जी, तो क्या बन गया, two b one minus t square upon नीचे क्या था, माइनस फोर ए टी। इस टू से ये टू कैंसिल, मतलब फोर यहाँ पे टू आ जाएगा, that is b one minus t square upon क्या बनेगा, minus two a t. Means minus ऊपर लिखो या नीचे फर्क नहीं पड़ता, तो minus b one minus t square upon two a t, this is your d y by d x. ये बहुत ही ईजी है, ठीक है, लेकिन प्रैक्टिस डिमांड करता है। अब एक बात ध्यान से सुनो, मैंने यहाँ पे कहा इसका डिनोमिनेटर सेम हो कैंसिल हो जाते हैं, बिल्कुल, क्योंकि अगर आप इसको पूरा जैसे मैंने बताया था ऐसे लिख के भी देखोगे, देखो two b one minus t square upon one plus t square का होल स्क्वायर, ये नीचे देखो कहाँ पे है, न्यूमिरेटर में, तो मैं इसको डिनोमिनेटर में लिखूंगी, है ना, और जो डिनोमिनेटर में लिखा है वो न्यूमिरेटर में, इन्होंने कैंसिल ही होना है, तो इसको खोलने की जरूरत नहीं पड़ती। अगर दोनों के डिनोमिनेटर सेम है आप डायरेक्टली भी कैंसिल कर सकते हो। तो इसका जो आंसर आया है that is minus b one minus t square upon two a t. Negative नीचे लिखो या ऊपर फर्क नहीं पड़ता, हम ऊपर लिख देते हैं चाहे नीचे हो, ठीक है। So minus b, this is the answer. Questions की प्रैक्टिस मस्ट है, तभी आप अच्छे से कर पाओगे, ठीक है। I hope you like this video. If you like this video do like, share, comment and subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much for watching.